Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में Fireboltt Visionary smart watch का रिव्यू देने वाला हूं, जो कि अभी लॉन्च होने ही वाली है। तो आज के इस वीडियो में सारी डिटेल्स बताऊंगा इस वॉच के बारे में, एंड तक ज़रूर से देखना। तो सबसे पहले अगर बात की जाए इसके बॉक्स की, तो यहाँ पे आपको लॉन्ग बॉक्स में देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच। इस साइड में फायरबोल्ट की ब्रांडिंग है और अगर बात की जाए इस साइड की, तो यहाँ पे बहुत सारे हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ पीछे की साइड में भी बहुत सारे हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात की जाए बॉक्स कंटेंट्स की, तो वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये कवर देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच। मैंने सिल्वर कलर में मंगाई है क्योंकि पर्सनली मेरे को सिल्वर जो है वो थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम लगता है। बाकी यहाँ पे आपको और भी कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पे अगर बात की जाए कुछ और कंटेंट्स की, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फोर पिन केबल का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इससे पहले जो फायरबोल्ट वंडर लॉन्च हुई थी उसके अंदर भी इसी का सपोर्ट देखने को मिला था। तो अब यहाँ पे वॉचेस के अंदर मैग्नेटिक फोर पिन केबल आने लग गई है। उसी के साथ अगर बात की जाए कुछ और कंटेंट्स की, तो यहाँ पे आपको वही सारे कार्ड देखने को मिल जाएंगे जो कि सारे ही फायरबोल्ट के प्रोडक्ट्स के साथ देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो वारंटी कार्ड है उसी के साथ बुक माई शो, उसी के साथ गाना और बोल्ट प्ले का सब्सक्रिप्शन, तो ये सारे कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी यूज़र मैनुअल। तो यूज़र मैनुअल बड़ी सी देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे भी बहुत सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी जिसको पढ़ के आप समझ सकते हो। तो सबसे पहले अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी और फर्स्ट इंप्रेशन की, तो क्योंकि ये एक प्रीमियम सेगमेंट की वॉच होने वाली है तो इसके अंदर फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अच्छा आ रहा है। उसी के साथ यहाँ पे अगर बात करें क्वालिटी की, तो साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिल जाती है। उसी के साथ पीछे की साइड में अच्छी क्वालिटी का पॉलीकार्बोनेट बैक देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे कुछ सेंसर्स भी देखने को मिल जाएंगे जिनको वीडियो में आगे टेस्ट करेंगे। इस स्मार्ट वॉच के अंदर साइड्स में यहाँ पे इस साइड में स्पीकर और यहाँ पे माइक्रोफोन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। उसी के साथ दो बटन्स देखने को मिलेंगे, दोनों ही वर्किंग होने वाला है। उसी के साथ क्राउन भी वर्किंग होने वाला है इस स्मार्ट वॉच का। और अगर बात की जाए स्ट्रैप्स की, तो यहाँ पे आपको रिमूवेबल स्ट्रैप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे 44 mm के कोई भी स्ट्रैप्स लगा सकते हो। उसी के साथ स्ट्रैप्स की भी डिसेंट क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। अभी तक तो कोई इशू फाइंड नहीं हुआ। तो चलिए एक बार इस स्मार्ट वॉच का वेट भी चेक कर लेते हैं। तो इसका वेट होने वाला है 50 ग्राम और 50 ग्राम तो मेरे को एक्सपेक्टेड ही था क्योंकि इसके अंदर मेटल बिल्ड देखने को मिल जाती है। पर मेटल बिल्ड देखने के बावजूद भी इसका वेट बहुत ज़्यादा नहीं है, पर बहुत कम भी नहीं है। तो इसका एवरेज वेट देखने को मिल जाएगा, पर थिन रिस्ट वालों के लिए भी सूटेबल है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर बात की जाए इसके डिस्प्ले की, तो इसके अंदर 1.78 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर 368 बाय 48 पिक्सल्स का रिजोल्यूशन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल यहाँ पे डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत अच्छी प्रोवाइड की गई है और यहाँ पे अगर आप सेकंड हैंड्स के मूवमेंट को नोटिस कर सकते हो तो यहाँ पे सेकंड हैंड्स का मूवमेंट बहुत ज़्यादा स्मूथ है और ये चीज़ बताती है कि डिस्प्ले की क्वालिटी कितनी अच्छी है। उसी के साथ ब्राइटनेस की आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, पीक ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है और मैंने इसको हार्ड से हार्ड सनलाइट कंडीशन में यूज़ करने की कोशिश की और सारी ही कंडीशंस में इसका डिस्प्ले विजिबल था, तो डिस्प्ले को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेस्ट डिस्प्ले देखने को मिल जाता है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। इस वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है दा फिट। तो ये जो एप्लीकेशन है इसी के साथ सारा सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे थोड़ा बहुत सेटअप करना पड़ेगा जो मैं कर लेता हूँ। तो एप्लीकेशन को मैंने सेटअप कर दिया है और यहाँ पे फायरबोल्ट ज़ीरो फोर सिक्स लिखा आ चुका है, तो इसके ऊपर क्लिक करके कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि ये watch with in seconds connect हो जाती है और यहाँ पे आपको अपग्रेड्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो मैं वॉच को अपडेट कर लेता हूँ ताकि यहाँ पे बग्स वगैरह जो भी होंगे वो फिक्स हो जाएंगे। तो अब अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के वॉच फेसेस की, तो इसके अंदर built in ten watch faces का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत अच्छी क्वालिटी के वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे ये अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसी के साथ अगर आप चाहो तो एप्लीकेशन से भी वॉच फेसेस लगा सकते हो। एप्लीकेशन के अंदर भी बहुत सारे वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से भी अपने हिसाब से लगा सकते हो। और अगर चाहो तो कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। यहाँ पे वॉच फेस एट में यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके कस्टम वॉच फेसेस को भी लगा सकते हो। और अगर बात करें कस्टम वॉच फेसेस की क्वालिटी की, तो क्योंकि इस स्मार्ट वॉच के अंदर अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है तो कस्टम वॉच फेसेस बहुत अच्छी क्वालिटी के लगा सकते हो और पिक्सल्स वगैरह बिल्कुल नहीं फटते, ये बहुत अच्छी बात है। अगर बात की जाए बैटरी बैकअप की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर हैवी यूसेज और कॉलिंग फीचर को यूज करोगे तो टू से थ्री डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और अगर आप हैवी यूसेज ना करो या फिर कॉलिंग फीचर को यूज ना करो तो चार से पाँच दिन का बैटरी बैकअप भी देखने को मिल जाता है। तो ये एक डिसेंट सा बैटरी बैकअप होने वाला है एक कॉलिंग वॉच के हिसाब से। उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर मैग्नेटिक फोर पिन चार्जर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि इस स्मार्ट वॉच को जीरो से हंड्रेड तक चार्ज कर देगा सिर्फ टू आवर्स में। ये smart watch I P sixty seven water resistant भी होने वाली है, पर यहाँ पे रेटिंग्स क्योंकि थोड़ी कम देखने को मिलती है तो यहाँ पे इसको ज़्यादा डीप वाटर में मत ले जाना, नहीं तो ख़राब भी हो सकती है। नॉर्मल अगर इसके ऊपर थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए अब एक बार यूआई भी चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच का। इसके अंदर बहुत स्मूथ यूआई देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल भी आपको लैग्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और यहाँ से आप ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो।
उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करने पे यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे रिसेंट ऐप के। उसी के साथ वेदर देखने को मिल जाएगा और ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाएंगे फ़ोन के और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे पूरा डेटा देखने को मिल जाएगा डिटेल्स में। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कंपोनेंट्स के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो ये सारे अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो और अगर चाहो तो और भी कंपोनेंट्स को ऐड भी कर सकते हो। उसी के साथ अगर इस स्मार्ट वॉच के अंदर इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे मेन्यू स्टाइल ओपन हो जाएगी। तो इसके अंदर टोटल टू मेन्यू स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये वाली है हनीकॉम मोड। उसी के साथ इसी बटन को दो बार प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको लिस्ट मेन्यू स्टाइल भी देखने को मिल जाएगी। तो इसको भी आप क्राउन को रोटेट करके एक्सेस कर सकते हो। उसी के साथ हनीकॉम मोड की बात की जाए तो यहाँ पे बिल्कुल भी लैग्स वगैरह देखने को नहीं मिलते हैं, बिल्कुल स्मूथ सा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ क्राउन को रोटेट करोगे तो यहाँ पे जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो। तो ओवरऑल यूजर फ्रेंडली यूआई देखने को मिल जाता है और उतनी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हेल्थ फीचर्स की बात की जाए तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर हार्ट रेट और एस सेंसर देखने को मिल जाता है। उसी के साथ स्लीप मॉनिटर और बीपी मॉनिटर भी देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर बात की जाए हार्ट रेट सेंसर की, तो यहाँ पे सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि एयर के अंदर रीडिंग शो करती है या नहीं। तो आप देख सकते हो कि एयर के अंदर ये स्मार्ट वॉच रीडिंग शो नहीं करती है, मतलब सेंसर्स एक्यूरेट तो होने वाला है। एक बार सरफेस के ऊपर भी ट्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सरफेस के ऊपर भी रीडिंग शो नहीं होती, मतलब सेंसर्स में दम तो है। तो यहाँ ऑक्सीमीटर के अंदर 70 शो हो रहा है, तो चलिए एक बार वॉच के अंदर भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो वॉच के अंदर 67, 69, 71 शो हो रहा है। तो ऑक्सीमीटर और वॉच के रिजल्ट बहुत ज़्यादा मैच करता है और इस वॉच के अंदर एक्यूरेट हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पे 24 फोर आवर हार्ट रेट मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसको एप्लीकेशन से ऑन कर सकते हो। तो चलिए अब SpO2 sensor को भी ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके देखते हैं। तो ऑक्सीमीटर में 96 आ रहा है, तो एक बार वॉच के अंदर चेक कर लेते हैं वॉच के अंदर क्या आता है। तो यहाँ वॉच के अंदर 99 आ रहा है, तो ऑक्सीमीटर से इसकी एक्यूरेसी मैच नहीं करती है। और इस स्मार्ट वॉच के अंदर SpO2 के रिजल्ट्स थोड़े ऊपर नीचे आते हैं, जो कि एक्सपेक्टेड था, क्योंकि स्मार्ट वॉचेस से SpO2 major करना पॉसिबल नहीं होता है। उसी के साथ यहाँ पे स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इसकी एक्यूरेसी भी बहुत गजब की देखने को मिल जाएगी। मैंने दो तीन बार ट्राई किया और इसने एकदम एक्यूरेटली रीडिंग्स शो की। उसी के साथ प्रॉपर ग्राफ्स में डेटा शो हो जाता है, लाइट स्लीप और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन, और एप्लीकेशन के अंदर भी ये सारा इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हो। तो स्लीप मॉनिटर इस स्मार्ट वॉच का एक्यूरेट होने वाला है। तो चलिए अब कुछ एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फोन कॉल का, और क्योंकि ये कॉलिंग वॉच होने वाली है तो इसके अंदर रिसेंट कॉल्स, उसी के साथ डायलर और उसी के साथ यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और एप्लीकेशन से कोई भी एट कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो।
उसी के साथ डायल पैड पे जाके किसी को भी कॉल्स वगैरह कर सकते हो। कॉल्स फ़ोन से ही लगेंगे, पर इस स्मार्ट वॉच से बात कर सकते हो।
हिंदी में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press two.
तो यहाँ पे अगर बात की जाए स्पीकर की लाउडनेस की, तो लाउडनेस यहाँ पे एवरेज देखने को मिल जाती है। उतनी भी अच्छी नहीं है पर उतनी भी बुरी नहीं है। तो यहाँ पे आप इंडोर्स में आराम से कॉल्स वगैरह अटेंड कर सकते हो, आउटडोर में भी कुछ कंडीशंस में कॉल्स वगैरह अटेंड कर सकते हो। पर अगर बात की जाए बहुत ज़्यादा लाउडनेस वाले एरिया में हो या फिर ऐसे एरिया में हो, तो फिर आपको कॉल्स करने में हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम आएगी, जो कि लगभग सारी ही वॉचेस के अंदर होता है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे फिटनेस फीचर्स वाले ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पे एक्सरसाइज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इस स्मार्ट वॉच के अंदर टोटल 100 स्पोर्ट्स मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इससे पहले वंडर आई थी, उससे पहले बीम आई थी और दोनों के ही अंदर स्पोर्ट्स मोड बढ़ाए थे Fireboltt ने, तो ये वॉच कैसे पीछे रह सकती थी। इसके अंदर भी टोटल 100 स्पोर्ट्स मोड डाल दिए हैं और सारे ही बहुत ज़्यादा काम के, तो आपके जो डेली लाइफ के एक्सरसाइजेस वगैरह होती है वो सभी आराम से ट्रैक कर सकती है ये स्मार्ट वॉच। तो यहाँ पे मैं तो ज़्यादा कुछ नहीं बता पाऊंगा, पर एक बार पेडोमीटर की एक्यूरेसी को टेस्ट कर लेते हैं।
तो पेडोमीटर की एक्यूरेसी को टेस्ट करने के लिए मैंने टोटली 100 स्टेप्स चले और इस स्मार्ट वॉच के अंदर 102 शो हुआ। तो पेडोमीटर की एक्यूरेसी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है, उसमें कोई शिकायत नहीं है।
उसके बाद एक्सरसाइज रिकॉर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे सारा डेटा रिकॉर्डेड रहेगा कि आप कितने कदम चले और वो सारा डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे ब्रीथिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये स्मार्ट वॉच आपको ब्रीथिंग के लिए गाइड करेगी, जो कि हेल्पफुल हो सकता है कुछ लोगों के लिए। उसी के साथ यहाँ पे आपको सेवन डेज़ का वेदर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे क्लाउडी और ये सारे जो एनिमेशन शो होते हैं ये थोड़ा सा अच्छे लगते हैं और प्रीमियम साइड में लेके चले जाते हैं इस स्मार्ट वॉच को। उसी के साथ यहाँ पे रिमोट कैप्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसे भी टेस्ट कर लेते हैं। तो इस टाइप से आप रिमोट कैप्चर को यूज़ करके इमेजेस पे क्लिक कर सकते हो। उसी के साथ नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूज़िक प्लेयर का। तो यहाँ पे आप म्यूज़िक को भी प्ले कर सकते हो, पर यहाँ पे एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगा कि यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको लोकल म्यूज़िक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट स्टोरेज देखने को मिल जाती है। तो एक बार बता देता हूँ कि म्यूज़िक इसमें कैसे ऐड कर सकते हैं। तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर सॉन्ग्स ऐड करने के लिए सबसे पहले इस स्मार्ट वॉच को पीसी या फिर लैपटॉप से कनेक्ट करना होगा। कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा इजी है। उसके लिए यहाँ पे इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको फोर पिन चार्जर देखने को मिल जाता है। तो जस्ट आपको इस चार्जर से कनेक्ट करना पड़ेगा और लैपटॉप से मैंने कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पे वॉच के अंदर चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है और लैपटॉप से ये अपने आप ही कनेक्ट हो जाएगी, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे ड्राइव डी में ये जो वॉच है ये आ चुकी है। तो इसके अंदर आपको टोटल 120 एमबी की स्पेस देखने को मिल जाएगी। जानता हूँ 120 एमबी की स्पेस जो होती है वो थोड़ी सी कम है, पर इसके अंदर 50 से 60 सॉन्ग तो आराम से ऐड कर सकते हो। तो
तो इस तरीके से आप म्यूज़िक ऐड करके लोकल म्यूज़िक के अंदर गाने आराम से सुन सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे एक ऑप्शन और देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप ब्लूटूथ पे क्लिक करके कोई भी ईयरबड्स को पेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं Fireboltt की Firepod Rhythm A N C nine zero one जो ईयरबड्स है, जिनका रिव्यू मैं दे चुका हूँ, चाहो तो आप देख सकते हो मेरे चैनल पे। इसको कनेक्ट करके बताता हूँ। इसके केस को ओपन करते ही यहाँ पे वॉच पे लिखा आ गया। तो ईयरबड्स से कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा ईजी है और ईयरबड्स से कनेक्ट करने के बाद लोकल म्यूज़िक को ईयरबड्स के अंदर आराम से सुन सकते हो। तो यहाँ पे मैं प्ले करके बताता हूँ। तो यहाँ पे अभी जो वॉल्यूम है वो सारी इस ईयरबड से आ रही है, पर सैडली मैं आपको ये सॉन्ग नहीं सुना सकता क्योंकि कॉपीराइट का कुछ इशू हो सकता है। पर यहाँ पे मैं एक टेस्ट करके बता सकता हूँ कि यहाँ पे ईयरबड के अंदर सेंसर दिए गए हैं। तो यहाँ पे इसके ऊपर टैप करके ये जो म्यूज़िक है ये पॉज हो चुका है। तो यहाँ पे टैप करके प्ले और पॉज हो रहा है। इसका मतलब ये जो ईयरबड है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है इस स्मार्ट वॉच से। तो स्मार्ट वॉच से ईयरबड को कनेक्ट कर सकते हो। और लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फ़ोन म्यूज़िक का। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो बाकी सारी वॉचेस की तरह ही है। इसके अंदर आप फ़ोन का म्यूज़िक आराम से सुन सकते हो वॉच के अंदर। उसी के साथ यहाँ पे प्ले पॉज करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ आप वॉल्यूम को भी यहीं से एडजस्ट कर सकते हो। और अगर बात की जाए स्पीकर की क्वालिटी की तो अच्छी खासी क्वालिटी देखने को मिल जाती है। स्पीकर फटता नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर म्यूज़िक भी इंजॉय कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे टोटल थ्री अलार्म्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे स्टॉप क्लॉक, टाइमर, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे कैलकुलेटर दिया गया है। तो कैलकुलेटर इस स्मार्ट वॉच के अंदर अवेलेबल है और यहाँ पे आप आराम से कोई भी कैलकुलेशंस वगैरह कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे फ्लैश लाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और क्योंकि इसकी ब्राइटनेस अच्छी है तो बिल्कुल अंधेरे में हो तो ये एज अ फ्लैश लाइट भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे इसके एप्लीकेशन का बारकोड देखने को मिल जाएगा और लास्ट में ऑप्शन देखने को मिलेगा अदर्स का। तो सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले का, जिसके अंदर ऑटो स्लीप आप यहीं से सेट कर सकते हो। ये फीचर जो ऑटो स्लीप वाला है ये Fireboltt की सारी वॉचेस के अंदर नहीं मिलता है, ये इसी वॉच के अंदर देखने को मिला है और ये मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरे को वीडियो बनाना पड़ता है। बाकी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है मेन्यू स्टाइल का, जो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ब्राइटनेस इसकी बहुत ज़्यादा है, पीक ब्राइटनेस पे आराम से विजिबल हो जाएगी डिस्प्ले किसी भी कंडीशन में। और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डायल स्विच की, तो यहाँ से आप आराम से वॉच फेसेस वगैरह चेंज कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वाइब्रेशन का, तो इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन लो पावर मोड का, इसको ऑन कर दोगे तो हो सकता है छः से सात दिन तक का भी बैटरी बैकअप मिल जाए। थिएटर मोड देखने को मिल जाएगा, फ़ोन कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, कॉल रीसेट अगर आप चाहो तो यहाँ पे आपके जो भी कॉल लॉग है वगैरह रीसेट हो जाएंगे।
उसी के साथ यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सबसे मेन फीचर देखने को मिल जाएगा जो कि होने वाला है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इसके अंदर दो वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे, एक होगा एनालॉग और दूसरा होगा डिजिटल। तो इन दोनों में से कोई भी वॉच फेस लगा सकते हो अपने हिसाब से, पर मेरे हिसाब से ऑलवेज ऑन की ज़रूरत हो तो ही यूज़ करना, नहीं तो बैटरी कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ। उसी के साथ यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे बेसिक सा ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और लास्ट में देखने को मिल जाएगा अबाउट। तो यही सारे एप्लीकेशन और ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन देने से पहले इस स्मार्ट वॉच का प्राइस बताना चाहूँगा। तो ये स्मार्ट वॉच का प्राइस होने वाला है थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ और ये मोस्ट प्रोबेबली कल या परसों तक लॉन्च हो जाएगी। और मेरे हिसाब से totally value for money product है। इसका रीज़न होने वाला है कि इसके अंदर डिस्प्ले अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ब्राइटनेस अच्छी है, उसी के साथ सेंसर्स की एक्यूरेसी अच्छी है, स्पोर्ट्स मोड बहुत सारे हैं। और एक फीचर जो कि मैं हाईलाइट करना चाहूँगा वो ये है कि यहाँ पे इनबिल्ट स्टोरेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ऑप्शन है ये पहले देखने को मिलता था Fireboltt इनविंसिबल में, वो स्मार्ट वॉच आती है सात हज़ार रुपये की। तो सात हज़ार वाला जो फीचर है वो आपको इतने कम प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। तो ये नया फीचर है और ओवरऑल बहुत कमाल की वॉच है, मेटल बिल्ट है, ओवरऑल लुकिंग वाइज बहुत मस्त है और ये प्रीमियम सेगमेंट की वॉच है। तो कह सकते हैं कि प्राइस हल्का सा ज़्यादा है पर totally value for money product है। तो अगर आपका बजट थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हो तो इसको ज़रूर से कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि जस्टिफाई करती है ये स्मार्ट वॉच इसके प्राइस को। तो उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से करना Fireboltt के वॉचेस के रिव्यू सबसे पहले देखने के लिए। उसी के साथ सपोर्ट करते रहो तो मुझे भी अच्छा लगेगा, लाइक ज़रूर से कर देना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।